नमस्कार बच्चों, मैं Sangita Bhalerao मैडम कक्षा सातवीं बी और सी के बच्चों को गणित पढ़ा रही हूँ। देखो बच्चों, लास्ट पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा है परिमिति। परिमिति किसको कहते हैं? तो मैंने आपको परिमिति का अर्थ बताया था कि किसी भी बंद आकृति की सभी भुजाओं के लंबाइयों का योगफल उस आकृति की परिमिति होती है। उसमें हम लोगों ने आयत की परिमिति और वर्ग की परिमिति, इसका सूत्र जो है वो भी हम लोगों ने इसका भी अध्ययन किया था और उसके कुछ गणित भी हल किए थे। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि वर्ग की परिमिति, उसका सूत्र है चार गुना भुजा, यानी वर्ग जो होता है उसकी सभी भुजाएं समान लंबाई की होती है और उसको चार भुजा होने के कारण चारों भुजाओं की लंबाइयों का योगफल या फिर चार गुना भुजा, यह सूत्र का उपयोग करके परिमिति ज्ञात कर सकते हैं। उसके बाद आयत की परिमिति, आयत की परिमिति का सूत्र बताया था दो गुना लंबाई जोड़ दो गुना चौड़ाई, यानी आयत को दो लंबाइयाँ होती है और दो चौड़ाइयाँ होती है, इसके कारण दो लंबाई दो गुना लंबाइयाँ जोड़ दो गुना चौड़ाई, ये इस तरह का उसका सूत्र बन जाता है। तो उसके बाद आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्षेत्रफल। क्षेत्रफल जो होता है किसको कहते हैं? तो देखो, किसी भी आकृति ने उसका जो व्याप्त किया हुआ जो भाग होता है उससे उस आकृति का क्षेत्रफल कहा जाता है। तो अभी यहाँ पर वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र है भुजा गुना भुजा, यानी भुजा का वर्ग। इसका कारण क्या है? क्योंकि वर्ग जो होता है उसको चार भुजाएं होती है, चार ही भुजा, चारों भुजाएं जो है वो समान लंबाई की होती है, उसमें ना लंबाई होती है ना चौड़ाई होती है। इसीलिए तो यहाँ पर किसी भी दो भुजा का अगर हम लोगों ने गुना किया तो वो रहेगा उस वर्ग का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई या गुना लंबाई गुना चौड़ाई, क्योंकि आयत जो होता है उसको एक ज़्यादा लंबाई वाली भुजा लंबाई और चौड़ाई जो कम भुजा लंबाई वाली होती है तो उसको चौड़ाई कहा जाता है। तो एक लंबाई और एक चौड़ाई इनका अगर गुना किया तो वो रहेगा उस आयत का क्षेत्रफल। और क्षेत्रफल जो होता है वह वर्ग मीटर, वर्ग सेंटीमीटर या फिर वर्ग किलोमीटर इन इकाइयों में मापा जाता है। तो अभी हम लोग इस <clears throat> यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग कुछ गणित जो है वो हम लोग देखेंगे। जैसे कि देखो यहाँ पर एक उदाहरण दिया है, किसी आयताकार बगीचे की लंबाई 40 मीटर तथा चौड़ाई 30 मीटर है। बगीचे के अंदर उसकी सीमा से सटा हुआ चार और दो मीटर चौड़ा रास्ता है। रास्ते पर 25 सेंटीमीटर गुना 20 सेंटीमीटर आकार की फर्शियाँ टाइल्स लगानी हो तो कितनी फर्शियाँ लानी होगी। अभी देखो यहाँ पर ये आयत जो है वो आयताकार है, उसकी लंबाई चौड़ाई मालूम है। इसका मतलब सबसे पहले हमें आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इसीलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे फर्श लगाने वाले भाग का क्षेत्रफल। आकृति इस तरह से आएगी। देखो यहाँ पर आयत मतलब ये आयताकार जो बगीचा है उसकी ये लंबाई है चालीस मीटर, उसकी चौड़ाई है तीस मीटर और उसका जो अंदर वाला भाग है इसको छोड़कर बाकी के भाग में ये जो रास्ता छोड़ा है दो मीटर का लंबा और दो मीटर का चौड़ा, तो उसमें क्या करने की, फर्श लगाने की है। तो फिर इसके लिए देखो सबसे पहले फर्श लगाने वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो वो बगीचे का क्षेत्रफल है लंबाई गुना चौड़ाई, तो वो चालीस गुना तीस बराबर चार तिया बारह और दो शून्य यानी बारह सौ वर्ग मीटर है। अभी रास्ता छोड़कर बगीचे का क्षेत्रफल, मतलब रास्ता छोड़कर मतलब देखो यहाँ पर ये कितना है चालीस, तो इसमें से दो छोड़ दिए तो कितने हो जाएंगे, दोनों साइड से देखो यहाँ से दो और यहाँ से भी दो, मतलब कितने हो गए चालीस में से ये दो गए तो अड़तीस, अड़तीस में से दो गए तो छत्तीस वर्ग मतलब से मीटर। और उसके बाद यहाँ पर तीस है, तीस में से यहाँ के दो चले गए, यहाँ के दो चले गए, तो यहाँ पर अट्ठाईस और दो छब्बीस, मतलब छब तो छत्तीस गुना छब्बीस बराबर नौ सौ छत्तीस वर्ग मीटर। तो फिर यहाँ पर फर्शियाँ लगाने वाली जगह का क्षेत्रफल, तो यहाँ पर कुल क्षेत्रफल कितना है ये पूरा बगीचे का एक हज़ार दो सौ वर्ग मीटर, उसमें से ये जो जहाँ पर फर्शियाँ लगाने की है वो क्षेत्रफल है नौ सौ छत्तीस वर्ग मीटर, तो बारह सौ में से नौ सौ छत्तीस घटाए तो दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर आएगा। अभी प्रत्येक फर्श का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखो उन्होंने क्या बताया है, पच्चीस सेंटीमीटर गुना बीस सेंटीमीटर की टाइल्स फर्शा लगाने की है। तो यहाँ पर पच्चीस सेंटीमीटर यानी सौ में से पच्चीस यानी सॉरी एक सेंटीमीटर में सॉरी एक हाँ एक मीटर यानी सौ सेंटीमीटर, तो यहाँ पर पच्चीस है तो पच्चीस बटे सौ गुना बीस सेंटीमीटर यानी फिर से बीस बटे सौ बराबर, तो देखो यहाँ पर पच्चीस एक पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, उसके बाद बीस एक बीस, बीस पाँचे सौ, तो फिर यहाँ पर एक एकम एक और पाँच चौक बीस, एक बटे बीस वर्ग मीटर। तो यहाँ पर एक फर्श का क्षेत्रफल आएगा एक बटे बीस वर्ग मीटर। तो यहाँ पर दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर स्थान पर लगने वाली फर्शियों की संख्या ज्ञात करनी है, इसीलिए फर्शियों की संख्या बराबर जगह का क्षेत्रफल बटे एक फर्श का क्षेत्रफल। तो जगह का क्षेत्रफल कितना आया है दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर भागे एक बटे बीस, तो फिर दो सौ चौंसठ गुना बीस, तो यहाँ पर क्योंकि दो सौ चौंसठ एकम दो सौ चौंसठ, हाँ इसके गुणाकार व्यस्त से गुना करना है, इसीलिए दो, तो इनका गुना किया तो उत्तर आएगा पाँच हज़ार दो सौ अस्सी, यानी पाँच हज़ार दो सौ अस्सी फर्श यानी टाइल्स ला, लगानी होगी, तो फिर लाई लानी होगी। तो ये इस तरह का गणित एक जो है वो आपने बुक में हल करके दिखाए हैं। तो इस तरह से ही और भी गणित जो है वो अपने बुक्स में करके दिखाए हैं। अगले वीडियो में हम लोग इसके आधार पर प्रश्न संग्रह जो है वो हम लोग पैंतालीस जो है वो हल करके स्पष्ट करेंगे। धन्यवाद।